मैं कौन हूँ? आत्म अनुवेशन से जुड़े प्रश्न उत्तर का संग्रह है। ये प्रश्न सन 1902 में श्री शिव प्रकाशम पिल्ले द्वारा भगवान रमण महरसी से पूछे गए थे। भगवान उस समय विरुपाक्ष गुफा में मौन अवस्ता में थे। उन्होंने प्रश्नों का उत्तर लिख कर दिया। सभी जीव दुख रहित शाश्वत सुख की इच्छा रखते हैं। तथा हर किसी में देखा गया है कि उसे स्वयम के प्रती सरवाधिक प्रेम होता है। सुख ही प्रेम का कारण है। वह सुख जो स्वयम का स्वभाव है और जिसकी अनुभूती मन रहित गहन निद्रा की अवस्ता में होती है। कि प्राप्ती के लिए व्यक्ती को अपने स्वयम को जानना चाहिए। उसके लिए मैं कौन हूँ का ज्ञान विचार ही प्रमुख सधन है। मैं कौन हूँ। सब्द धातुओं से बना स्थूल शरीर मैं नहीं हूँ। शब्द, स्पर्स, रूप, रस, गंध इन पाचों विशयों को प्रथक ग्रहन करने वाले। क्रमशह कर्ण, त्वचा, नेत्र, जिवहा और नासिका। ये पाचों ग्यानेंद्रियां भी मैं नहीं हूँ। वानी, गमन, ग्रहन, मलविसर्जन, आनंद, ये पंच विधक्रियां करने वाली, क्रमशह वाक, पाद, पाणी, भायू और उपस्त, ये पाचों कर्मेंद्रियां भी मैं नहीं हूँ। श्वाश आदी पंच कर्म करने वाले, प्राण आदी वायू पंचक भी मैं नहीं हूँ। यदि मैं इन मैं से कोई नहीं हूँ, तो मैं कौन हूँ। उपरोक्त सभी को नेती नेती से निरस्त करने के बाद जो केवल चैतन्य बचता है वह मैं हूँ उस चैतन्य का स्वरूप क्या है? चैतन्य का स्वरूप सच्चिदानंद है स्वरूप का दर्शन का भूगा जब द्रिश्य जगत का लोब होता है तो स्वरूप का बोध होता है जो द्रिश्टा है क्या द्रिश्य जगत के बोध प्रतिभास के साथ स्वरूप दर्शन नहीं हो सकता नहीं क्यों द्रिश्टा और द्रिश्य रज्जु और सर्प जैसे है जैसे की रसी का ग्यान जो अधिश्टान अर्थात आधार है तब तक उधित नहीं होगा जब तक की कालपनिक सर्प का मिथ्या ग्यान नहीं चाला जाता उसी प्रकार स्वरूप दर्शन जो अधिश्टान अर्थात आधार है कि प्राप्ती तब तक नहीं हो सकती जब तक कि कल्पित जगत द्रिष्टी का विनाश नहीं हो जाता द्रिष्ट जगत बोध का नाश कब होगा? मन जो सभी ज्ञान अनभवों एवं समस्त कर्मों का कारण है के लीन होने पर जगत का लोप हो जाएगा मन का सुरूप क्या है? जिसे मन कहते हैं वह आत्मा में निवास करने वाली आश्यरे जनक शक्ती है इसी से सभी विचार उधित होते हैं विचारों के अत्रिक्त मन जैसी कोई चीज है ही नहीं इसलिए विचार मन का सुरूप है विचारों के अत्रिक्त जगत का कोई अलग अस्तित्व नहीं है गहन निद्रा में जब कोई विचार नहीं होता तब कोई जगत भी नहीं होता है जागरत एवं स्वप्न की अवस्ताओं में जब विचार होते हैं तब जगत भी होता है जैसे मकड़ी स्वयम जाल बुन्ती तथा कुनह उसे वापस खीच लेती है उसी प्रकार मन जगत को प्रतिविंबिक करता है तथा कुनह स्वयम में स्थिर कर लेता है मन जब स्वरूप के बाहर आता है तो जगत प्रकट होता है इसलिए जब जगत प्रकट होता है तब स्वरूप प्रकाशित नहीं होता और जब स्वरूप प्रकाशित होता है तब जगत प्रकट नहीं होता जब कोई मन के स्वरूप की खोज करता है तो मन विलुप्ट हो जाता है और आत्मा ही रह जाता है निरंतर मन का अस्तित्व सदैव किसी स्थूल पर अवलंबित है वह अकेला नहीं रह सकता यह मन है जिसे शूक्ष्म शरीर या जीव कहते है मन के स्वरूप को समझने के लिए अन्वेशन का पत्थ क्या है शरीर में जो मैं के रूप में उदित होता है वह मन है जब कोई खोज करता है कि सर्व प्रथम मैं का विचार शरीर में कहां से उदित होता है तो उसे पता चलता है कि यह हिर्दय से उदित होता है वह मन के उदित होने का स्रोत है यदि कोई लगातार मैं मैं सोचता है तो भी वह उस स्थान स्रोत पर पहुँच जाएगा मन में उदित होने वाले समस्त विचारों में मैं का विचार प्रथम है प्रथम व्यक्ति सर्वनाम के उदित होने के बाद ही दुत्तिय एवं तृतिय सर्वनाम प्रकट होते हैं प्रथम व्यक्तिक सर्वनाम के बिना दुत्तिय ये तृत्तिय नहीं हो सकती मन इस्थिर अर्थात शांत कैसे हुगा मैं कौन हूँ के अनवेशन द्वारा ही मन शांत हुगा मैं कौन हूँ का विचार सभी अन्य विचारों को नश्ट कर देगा तथा जिस प्रकार शव जलाने के लिए प्रियोक्त किया गया डंडा अन्त में स्वयम भी जल जाता है उसी प्रकार यह स्वयम भी नश्ट हो जाता है तब वहां स्वरूप दर्शन होगा मैं कौन हूँ के विचार को सदैव पकड़े रहने का तरीका क्या है जब दूसरे विचार उदित होते हैं तो व्यक्ति को उन पर ध्यान नहीं देना चाहिए बलकि अन्वेशन करना चाहिए कि वे विचार किसके लिए उदित होते हैं चाहे जितने भी विचार उदित होते हैं तो क्या फर्क पड़ता है जैसे ही कोई विचार उदित होता है व्यक्ति को ततपरता से खोज करनी चाहिए कि किसके लिए यह विचार उदित हुआ उत्तर आएगा मेरे लिए इस पर जब व्यक्ति खोज करता है कि मैं कौन हूँ तो मन अपने सुरोत में वापिश चला जाता है और उधित हुआ विचार शान्त हो जाता है इसके बारंबार अभ्यास से मन अपने सुरोत में रहने की दक्षता विक्सित कर लेता है मन जो शोक्ष में है जब बुद्धी एवं ग्यानेंद्रियों के द्वारा बाहर जाता है तो इस्थूल नाम रूप प्रकट होते है और जब यह हिर्दय में निवास करता है तो नाम रूप विलुप्त हो जाते है मन को बाहर जाने से रोप कर उसे हिर्दय में इस्थित करने को अहम मुख या अंतर मुखी होना कहते है मन को हिर्दय से बाहर जाने देने को बहर मुखी होना कहते है इस प्रकार जब मन हिर्दय में निवास करता है तो मैं जो सभी विचारों का मूल है लुप्त हो जाता है और सदैव अस्तित्व मान स्वरूप प्रकाशित होता है व्यक्ति चाहे जो भी करे उसे बिना मैं के एहंकार के करना चाहिए जब कोई इस प्रकार से कर्म करता है तो उसके समक्ष सब कुछ शेव स्वरूप के रूप में प्रकाशित होगा क्या मनो निग्रह के दूसरे उपाई नहीं है आत्म विचार के अतिरिक्त कोई उप्युक्त उपाई नहीं है यदि दूसरे उपायों से मन नियंत्रन का प्रयास किया जाता है तो लगता है कि मन नियंत्रित है, किन्तु वह पुनह प्रकट हो जाता है प्राणयाम के द्वारा भी मन इस्थिर हो जाएगा, किन्तु वह तभी तक नियंत्रित रहेगा, जब तक कि प्राण नियंत्रित है और जब श्वशन आरंब होता है तो मन पुनह गतिशील हो जाता है तथा संचित वासनाओं के अनुरूप भटकेगा मन और प्राण दोनु का ही सुरोत एक ही है निश्चित ही विचार मन का सुरूप है मैं का विचार मन का प्रथम विचार है और यही एहंकार है जहां से एहंकार उत्पन होता है वहीं से स्वशन भी आरंब होता है इसलिए जब मन इस्थिर होता है तो स्वास नियंत्रित हो जाता है और जब स्वास नियंत्रित होता है तो मन इस्थिर हो जाता है किन्तु शुशुप्ति में यद्यपी मन इस्थिर रहता है किन्तु स्वास नहीं रुखता है यह इश्वरी इच्छा के कारण है ताकि शरीर सुरक्षित रहे और लोग यह नहीं समझे की यह मर गया है जागरत एवं समाधी की अवस्ताओं में जब मन इस्थिर हो जाता है तो स्वास नियंत्रित रहता है प्राण मन का स्थूल रूप है मृत्यू की छण तक मन प्राण को शरीर में रखता है जब शरीर मर जाता है तो मन प्राण को साथ ले जाता है इसलिए प्राणायाम का अभ्यास मनों निक्रह में साहयक तो है किन्तु यह मन का नाश नहीं करता है प्राणायाम की तरह मूर्तिध्यान, मंत्रजब, आहार नियमन, आदी मन को स्थिर करने में साहयक है मूर्तिध्यान एवं मंत्रजब से मन एकाग्र हो जाता है मन का स्वभाव है सदा चंचल रहना जैसे सदा हिलते रहने वाले हाती की सूंड में यदि एक जंजीर दे दी जाए तो वह हाती जैसे किसी दूसरी चीज को पकड़ने का प्रयक्न किये बिना उस जंजीर को ही पकड़े चलता रहता है उसी प्रकार मन को भी किसी नाम या रूप इश्वर के में अनुसक्त रहने के अभ्यास से जोड़ा जाए तो वह उसी को ग्रहन किये रहेगा मन जब असंखे विचारों के रूप में फैलता है तो प्रत्येक विचार अत्यंत बलहीन होता है किन्तु विचारों के लुप्त होते होते ही मन एकाग्र एवं बल्वान हो जाता है ऐसे मन के लिए आत्म अन्वेशन सरल हो जाता है सकल नियमों में श्रेष्ट, मित, एवं सात्विक आहार है इन नियमों के पालन से मन में सत्थगुण की विद्धी होती है जो आत्म अन्वेशन में सहायक होगा समुद्र की लहरों की भाती संचित विशय वासनाओं के असिमित विचार प्रकट होते हैं वे सब कब नश्ट होंगे स्वरूप ध्यान तीवर होते ही वे विचार क्रमशह नश्ट हो जाएंगे क्या आदिकाल से चली आ रही विशय वासनाओं का विनश्ट होना तथा स्वरूप मात्र बनकर रहना संभव है यह संभव है या नहीं संदेह को इस्तान दिये बिना निरंतर स्वरूप ध्यान में सुद्रड रहना चाहिए कोई चाहे कितना बड़ा पापी क्यों न हो मैं तो पापी हूँ मेरा उधार कैसे हो सकता है यू दीन होकर प्रलाप न करते हुए मैं पापी हूँ के विचार को पूरी तरह त्याक कर यदि वह सतत स्वरूप ध्यान में सनलगने रहेगा तो निश्चित ही सफल होगा शुभ मन और अशुभ मन ऐसे दो मन नहीं है मन एक ही है वासनाएं ही शुभ एवं अशुभ दो तरह की होती है मन जब शुभ वासनाओं के वशिभूत होता है तब उसे शुभ मन कहते है और जब अशुभ वासनाओं के वशिभूत होता है तब वह अशुभ मन कहलाता है प्रपंच विशेयों में मन नहीं लगाना चाहिए तथा उसे दूसरे के कारियों में हस्त छेप नहीं करना चाहिए दूसरे लोग कितने भी बुरे क्यों न हूँ उनसे द्वेश नहीं करना चाहिए राग द्वेश दोनु त्याज है दूसरों को जो कुछ दिया जाता है वह सब अपने आपको दिया जाता है इस सत्य को जान लेने के बाद भला कौन दूसरों को नहीं देना चाहेगा एहनता के उदित होने से सब कुछ उदित होगा एहनता के विलीन होने से सब कुछ विलीन हो जाएगा हम जितना अधिक विनम्रहों आचरण करेंगे उतना ही अधिक हमारा हित होगा मन को निग्रहिट करके कोई कहीं भी रह सकता है आत्म अन्वेशन का अभ्यास कब तक करना चाहिए जब तक मन में विशय वासनाएं रहती है तब तक मैं कौन हूँ का अन्वेशन आवश्यक है जो जो विचार उठते हैं त्यों त्यों उनके उत्पत्ते इस्तान में ही आत्म अन्वेशन द्वारा उन सब का नाश करना चाहिए। आत्म स्वरूप की प्राप्ति तक यदि कोई निरंतर स्वरूप स्मरण में रहेगा तो यह एक साधना ही पर्याप्त है। जब तक दुर्ग के भीतर शत्रु है तब तक वे उससे बाहर आते रहेंगे। जो जो वे बाहर आते हैं तधा उन्हें मारते रहें तो दुर्ग हस्तगत हो जाएगा। स्वरूप का सुभाव क्या है? यथार्त में जो अस्तित्व मान है वह केवल आत्म स्वरूप है। जगत, जीव और इश्वर इसमें मोती में चादी के आभास की भाती कल्पित प्रतीती है। ये तीनों एक ही समय प्रकट होकर एक ही समय लुप्त होते हैं। जिस समय पर में का किंचित मात्र विचार नहीं होता, वहां स्वरूप है, वही मौन है। स्वरूप स्वमेव जगत है, स्वरूप स्वमेव मैं है, स्वरूप स्वमेव इश्वर है, सब कुछ शीव स्वरूप है। क्या सब कुछ इश्वर के कारी नहीं है। बिना इच्छा संकल्प या प्रयास के आदित्य उधित होता है और उसकी उपस्तिती मात्र से सूरी कांत मनी पत्थर अगनी उगलता है, कमल खिलता है, पानी वाश्पित होता है, लोग विभिन कारियों में प्रवर्थ होते हैं तथा उन्हें करने के बाद निश्क्रिय होते जिस प्रकार चुम्बक के समक्ष सुई हिलती है उसी प्रकार संकल्प विहीन ईश्वर की सन्निधी विशेश मात्र से होने वाले त्रिकर्मों अथ्वा पंच कृत्यों से नियंत्रित सकल जीव अपने अपने कर्म अनुसार कारी कर विश्राम करते हैं इसके विपरीत वह संकल्प रहित है वह किसी कर्म से बधा नहीं है यह ठीक उसी प्रकार है जैसे लोग क्रियाएं सूरी को प्रभावित नहीं करती या अन्य चार भूत के गुण अउगुण व्यापक आकाश पर प्रभाव नहीं डाल पाते स्वरूप के रूप में उपस्तित इश्वर को जो स्वयम को समर्पित करता है वह सबसे उत्तम भक्त है इश्वर को समर्पित करने का अर्थ है कि आत्मा के अत्रिक्त विचारों को उधित होने के लिए बिना इस्थान दिये जो निरंतर आत्मा में रहता है इश्वर के उपर जो भी भार फैके जाते हैं वह उनको वहन करता है जब परमेश्वर शक्ती सकल चीजों को संचालिक करती है तो अपने आपको उसको बिना समर्पित किये क्यों हम निरंतर विचार द्वारा चिंता करते हैं की क्या करना चाहिए और किस प्रकार करना चाहिए हम जानते हैं कि रेलगाडी सभी बूझ ले जाती है इसलिए उसके भीतर प्रवेश के उपरांत हमें छोटा भार रेलगाडी में रखकर आराम अनभव करने की जगह तकलीव सहते हुए अपना सामान सिर पर क्यों लादे रहना चाहिए वेराग्य क्या है जैसे ही विचार उधित होते हैं उन्हें उनके जन्म स्तान पर उनका बिना कोई चिन्न छोड़े तुरंत नश्ट कर देना वेराग्य है जैसे एक गोता खोर अपने कटी पर एक पत्थर बाधे समुद्र के तल पर तैरता है तथा वहां से मोती प्राप्त करता है उसी प्रकार हम्मे से प्रत्येक को वेराग्य द्वारा अपने स्वयम के भीतर गोता लगाना चाहिए तथा आत्मा रूपी मोती प्राप्त करना चाहिए क्या इश्वर या गुरू किसी जीव को मुक्ती नहीं दे सकते इश्वर या गुरू केवल मुक्ति का मार्ग दिखाएंगे वे स्वयम जीव को मुक्ति के अवस्ता में नहीं ले जा सकते वास्तों में इश्वर एवं गुरू भिन्न नहीं है जिस प्रकार चीते के जबडे में आया शिकार बाहर नहीं निकल पाता उसी प्रकार जो गुरू के अनुकंपा दृष्टे की परिधी में आ गए हैं वे नश्ट नहीं होंगे बलकि गुरू द्वारा रक्षित होंगे यज्जपी हर किसी को इश्वर या गुरू द्वारा दर्शाय गए मार्ग पर स्वयम प्रयत्न करना एवं मुक्ति प्राप्त करनी चाहिए स्वयम को स्वयम के ज्ञान चक्षु द्वारा जानना चाहिए कोई किसी दूसरे के चक्षु द्वारा कैसे जान सकता है क्या वह जो राम है उसको यह जानने के लिए कि वह राम है एक दरपन की आवश्यक्ता होती है मुक्ति की इच्छा रखने वालों को क्या तत्व का अन्वेशन करना चाहिए जिस प्रकार कोई कूडे को फैकना चाहता है तो उसे उसका विश्लेशन करने या यह देखने के लिए की वह क्या है की आवश्यक्ता नहीं होती उसी प्रकार जो अपने स्वयम को जानना चाहता है तो उसे स्वरूप को ढखने वाले तत्व को निरस्त करने के इस्तान पर उनकी संख्या गिनने या उनकी विशेष्टाएं जानने की आवश्यक्ता नहीं है संसार को स्वपन जैसा मानना चाहिए क्या जागरत एवम स्वपन में कोई भेद नहीं है जागरत की अवस्ता दीरग तथा स्वपन की छणिक होती है इसके अतिरिक्त उनमें कोई भेद नहीं है जागरत में जागरत की घटनाई जितनी सत्य लगती है उसी प्रकार स्वपन के समय स्वपन की घटनाई उतनी ही वास्तवीक लगती है स्वपन में मन एक दूसरा शरीर धरन करता है जागरत एवम स्वपन दोनु ही आवस्ताओं में नाम, रूप के विचार क्रमशह आते रहते हैं क्या मुमुक्षु के लिए शास्त्र पढ़ना उप्योगी है? सभी शास्त्र कहते हैं कि मुक्ती पाने के लिए मन को निग्रहित करना चाहिए उनके उपदेशों का सार है कि मन को शांत करना चाहिए एक बार इसे समझ लेने पर पुस्तकों के अत्यधिक अध्यन की कोई आवशक्ता नहीं है मन को इस्थिर करने के लिए अपने स्वयम के भीतर केवल अन्वेशन करना चाहिए कि वह स्वयम क्या है? यह अन्वेशन पुस्तकों में कैसे किया जा सकता है? अपने स्वयम की ज्यान दृष्टी से अपनी आत्मा को जानना चाहिए स्वरूप पंच कोशों के भीतर है किन्तु पुस्तके उनके बाहर है जब अपने स्वयम का अन्वेशन पंच कोशों के निरस्तिकरण से करना है तो क्या इसको पुस्तकों में करना व्यर्थ नहीं है एक समय आएगा जब उसे समस्त सीखी हुई चीजों को भूलना होगा सुख क्या है? सुख आत्मा का सहज स्वभाव है सुख एवम सुरूप अलग नहीं है संसार की किसी वस्तू में कोई सुख नहीं है हम अपने अविवेक के कारण कलपना करते हैं की प्रपंच वस्तूओं से सुख प्राप्त करते हैं मन जब बहिर मुखी होता है तो दुख अनभव करता है वास्तों में जब इसकी इच्छाएं पूर्ण होती हैं तो यह अपने सुरूत इस्तान पर वापिस लोटता है तथा केवल आत्मसुख अनभव करता है जो की आत्मा है इसी प्रकार की इस्तिती गहरी निद्रा, समाधी या मूर्चा के अवस्ता में होती है और जब एच्छिक वस्तु की प्राप्टी या अनएच्छिक मिट जाता है तो मन अंतर मुखी होकर केवल आत्मसुख अनभव करता है किन्तु इस प्रकार मन बिना आराम के निरंतर विचलित रहता, क्रमशह आत्मा के बाहर जाता, पुनह इसमें वापिस लोटता है पेड के नीचे च्छाया सुख कर लगती है, जबकि खुले इस्तान की गर्मी सहन नहीं होती एक जो सूरी की तपिस में च्छाया छोड़कर भटकता है, तथा वापिस च्छाया में लोटता है, अविवेकी है एक विवे की व्यक्ति इस्थाई रोप में चाया में रहता है उसी प्रकार ज्यानी का मन ब्रह्म को नहीं छोड़ता जबकि इसके विपरीत एक अज्यानी का मन संसार में घूमता रहता तथा दुख की अनुभूती करता है और अल्प समय के लिए आनंद की अनुभूती के लिए ब्रह्म में वापिस लोटता है वास्तों में जिसे जगत कहा गया है वह केवल विचार है जब जगत विलुप्त होगा तब कोई विचार नहीं रहता तो मन आनंद की अनुभूती करता है और जब जगत प्रकट होता है तो उसे दुखों के अनुभोती होती है ग्यान दृष्टी क्या है? मौन रहना ग्यान दृष्टी है मौन रहने का अर्थ मन को आत्म स्वरूप में लीन करना है यह अवस्ता ही ग्यान दृष्टी कहलाती है दूसरों के विचार पढ़ना या जानना भूत, भविष्य, एवं वर्तमान का त्रिकाल ग्यान दूर देशों के पदार्थों को जानना या ग्रहन करना इन सब को कभी ग्यान दृष्टी नहीं कहा जा सकता वैरागी तथा ग्यान के बीच क्या संबंद है? वैरागी स्वयम ग्यान है वैरागी एवं ग्यान अलग नहीं है वस्तु तोह दोनु एक है वैरागी आत्मा से मन को किसी वस्तु की ओर जाने से रोकता है ग्यान का अर्थ आत्मा के अत्रिक्त किसी वस्तु का प्रकट नहोना है दूसरे शब्दों में किसी अन्य चीज में प्रवर्त न होना वेराग्य है स्वरूप का कभी परिट्याग न करना ज्ञान है अन्वेशन एवं ध्यान में क्या भेद है स्वयम की आत्मा में मन को इस्थित करना अन्वेशन है हम स्वयम ब्रह्म है सच्चितानंद है का निरंतर भाव ध्यान है मुक्ति क्या है बंधन में पड़े एहम का अन्वेशन करना तथा बंधन से मुक्त अपने स्वयम के इथार्त स्वरूप को जानना मुक्ति है